2024 में लोकसभा और हरियाणा विधानसभा के चुनाव होने हैं और इस चुनावी महासंग्राम में हरियाणा की जो पार्टी सबसे ज़्यादा खतरे में रहेगी वो है इनेलो। इनेलो को 2019 के बाद से अभी तक सिर्फ दुख ही देखने को मिला है। परिवार में हुए सियासी विभाजन के बाद जहां दुष्यंत चौटाला और अजय सिंह चौटाला की अगुवाई में जेजेपी महज 11 महीनों में सत्ता की साझेदार बन गई, वहीं 19 विधायकों वाली इनेलो अभय सिंह चौटाला की अगुवाई में सिर्फ एक विधायक पर सिमट गई और वो अकेले विधायक भी खुद अभय सिंह चौटाला है। 2024 का चुनाव इनेलो के लिए बेहद खतरनाक है। 2024 के लोकसभा चुनाव में अगर इनेलो को 8% वोट नहीं मिले तो ऐसे में उसकी मान्यता रद्द हो जाएगी, जो इनेलो और अभय सिंह चौटाला के लिए बेहद बेइज्जती की बात होगी। 2024 के विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव दोनों में ही इनेलो के लिए जरूरी है कि वो या तो एक सांसद जितवाए या फिर 3 विधायक बनवाए या फिर 6% वोट हासिल करे। इन तीनों ही पोजीशन में से अगर एक पोजीशन भी इनेलो हासिल करने में सफल हो जाती है, एक टारगेट हासिल कर लेती है, तो ऐसे में इनेलो की मान्यता बच जाएगी, वरना इनेलो के लिए मान्यता खत्म हो जाएगी और ऐसे में उसे गैर मान्यता प्राप्त पार्टी के तौर पर ही चुनावी मैदान में उतरना होगा, जो om prakash chautala की 50 साल की सियासी मेहनत पर पानी फेरने जैसा होगा। परिवार में हुए सियासी विभाजन के बाद अभय सिंह चौटाला इनेलो को लगातार मजबूत करने की कोशिश में जुटे हुए हैं, लेकिन उनकी मेहनत को अभी तक सफलता नहीं मिली है। चुनाव दर चुनाव अभय सिंह चौटाला की अगुवाई में इनेलो ऊपर उठने की बजाय लगातार खाई में गिर रही है और गर्दिश के अंधेरे से नहीं निकल पा रही है। ऐसे में 2024 का महासंग्राम चौटाला परिवार या अभय सिंह चौटाला के लिए सबसे निर्णायक हालात लेकर आ रहा है, क्योंकि पिछले दो चुनाव में अभय सिंह चौटाला की अगुवाई में इनेलो 6% वोट हासिल नहीं कर पाई है, जिसके चलते अगर 2024 के लोकसभा चुनाव में inld एक एमपी नहीं जितवा पाई या कुल वोटों के 6% के आंकड़े को हासिल नहीं कर पाई, तो ऐसे में चुनाव आयोग उसकी मान्यता को खत्म कर देगा और मान्यता खत्म होने के बाद एक पंजीकृत पार्टी को जो फायदे मिलते हैं उससे इनेलो वंचित हो जाएगी और ऐसे में उनके लिए एक अपमानजनक हालात पैदा हो जाएंगे। बेशक 6% वोट हासिल नहीं होने के हालात में अभय सिंह चौटाला की पार्टी का चुनाव निशान चश्मा बचा रहेगा, लेकिन ये चश्मा बगैर इज्जत का होगा, बगैर रुतबे का होगा और ऐसे में उसे छोटी मोटी पार्टियों के साथ ही नीचे के खाते में शामिल होना पड़ेगा।
वही वर्तमान समय में जो सियासी हालात है वो बता रहे हैं कि अभय सिंह चौटाला की इनेलो के लिए लोकसभा चुनाव में ना तो एमपी जितवाना मुमकिन नजर आता है और ना ही 6 परसेंट से ज़्यादा वोट हासिल करते हुए इनेलो नजर आती है। इसलिए इनेलो के लिए अभी से खतरे की घंटी बजती हुई नजर आ रही है। 2024 का साल अभय सिंह चौटाला की अगुवाई में इनेलो के लिए आर पार का साल है। एक तरफ jjp के लिए भी खतरे की घंटी बजी हुई है, लेकिन jjp इसलिए बच सकती है क्योंकि 2019 के विधानसभा चुनाव में jjp को लगभग 16 परसेंट वोट हासिल हुए थे, उसके 10 एमएलए भी बने थे। लेकिन अभय सिंह चौटाला की पार्टी इनेलो के लिए ऐसा नहीं है। वो लोकसभा और विधानसभा चुनाव दोनों में ही चुनाव आयोग के तय पैमाने से नीचे रही है। ऐसे में तीसरी बार का रिकॉर्ड इनेलो के लिए महत्वपूर्ण रहेगा, उसके लिए डिसाइडिंग फैक्टर होगा। अगर वो 6 परसेंट से नीचे रहती है तो उसकी मान्यता रद्द हो जाएगी और 6 परसेंट से ऊपर जाती है तो उसकी मान्यता बची रहेगी। इसलिए सवाल ये उठता है कि अभय सिंह चौटाला अपनी पार्टी की मान्यता को बचाए रखने के लिए क्या खेल खेलेंगे, क्या इंतजाम करेंगे और क्या किसी पार्टी के साथ गठबंधन कर पाएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी ही तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे न्यूज़ Broadcast 24। नमस्कार।